प्रेटायर हुए और विभिन देशों के अंदर भारत्खा प्रते जित्र आपने किया 23 कारिफ को मानने बुलान नभी अधासाव और राजबबर जी के समक्ष कॉंग्रेस की नीटिया और राउल गांदी के नित्र से परभावित होकर पार्टी में शामिल हुने का लिल्ले किया है और यह हमारे लिए सवाग्य की बात है अब बड़े घर्व की बात है कि हमारे यहां का एक लक्ती विभिन देशों में होचे पदों को उपर लेने का काम हुआ किया इनके तादा चेर्में गया उनकी सो तीस में हम वोता आगे हमने दिया कि और कई मरतबा उन्होंने ताउजी निशेद इनके चुनाओ रिबबबलिकन पार्टी से जर्नल सीट पर गिया दलित होने के बाद बड़ने काम किया तो आज तो हम सब इनका स्वागत सम्मान हमने करना रिया आपको इस समक्ष आज इसलिए कि आए कि आप कोई पता चले कि हमारे जन्पत का नाम विभीन देशों में रोशन करने वाला व्यक्ति आज का अंग्रिस का इंग्दार सांगी है अन्देबाद इंद्रण भाई जिलाइक जी साहनी साहब पक्सुद भाई जिलाद देश्ट शिवाल्या जी जावेद साहब तरवाई कटेश्ट और सभी साथियों और मीडिया के बंद्वों मैं इमाम भाई मेरा जो मेरे इस से पहले का जो मेरा काम था उसके बारे में थोड़ा आपको बताया मैं वार्के विजेश से वाँ में रहा 1984 में गया था और इसी शहर का रहने वाला हूं यही से पढ़ा हूं मेरा नानों तके पास नंगोगड गाउं है और फिर यहिंगा इसम इंटर पारी सहारम पूर से मैंने इंटर मिलेर किया था और इसके बाद जे विजयन पाले सारंपोर से में इंग्लिश और बीएट की शिक्षप आई और उसके बाद पतियोंगी प्रिक्षाइडी की वाद भातिर देश शेवा में चना गया था हमारा मेरने है जो लिया कि सामाजिक कारिय करना है और सामाजिक कारिय बिलकुल सीधे तौर पर करना है और कुछ सिदे तोर पर सामाजित कार्य करने में मेरा अपना ये विचार है, मेरी ये विचार दारा है कि अंग्रे से कैसी पार्टी है जो देश के हर वर्ग, समाज के हर वर्ग, हर किसे हर वर्ग के अर्थ वेवस्था, चाहे वो मद्यमवर्ग हो, चाहे वो कुछ वर्ग हो, किसान हो मजदूर हो और विशेश कर मैं इस बाद पर विशेश दबाव देना चाहूंगा कि दलित वर उन सब का सही न्यायाईक प्रतिने देट्टों कॉंग्रेस पार्टी करती है इसलिए मैंने कॉंग्रेस जोइन कर देका मेरने दिया मेरा ये भी मारना है कि मैं अगर कहूं तो मैं दो चीज तब मैं आपको सिपाही कहूंगा एक बाबा साहिप की विचारधारा का सिपाही और एक कॉंग्रेस की विचारधारा का सिपाही इन दोनों का चेत्र में काली करने के लिए मैं मादान में उत्रहूं और जो भी जिम्मेदारी मुझे कॉंग्रेस पार्टी देएगी मैं वो सब काली करूंगा आप लोगों के बीच हूं बीच में रहूंगा और यही मेरा विचार जैसे वो तो हम कभी आप अगर जो यह उप्लीन द्रहूंगा संकशेट में आप लोगों को बता देरा चाहता हूं कि कॉंग्रेस एक ऐसी विचार धारा है जिस्ते जिसमें सब विचारधारी निकलिह राजनीतिक मुझार धार अगर आप देखो तो पूरे देश की सारी राजनीतिक विचार धाराने रहे को देश सीधा गॉंग्रेस के ने तरफ में आया कि देश के लोगों को चाहिये था और उचाहते थे कि देश को दिशा जो है वह कॉंग्रेस का जो राष्टी आंदोलन था जो सब गर्वों के लिए जो काम करने की कॉंग्रेस की नीतिती उसके विजह से देश कांग्रेस के नेत्रतु में आया था और चला है और चलता रहा है बीच-बीच में बदला होते हैं और लेकिन ये विचारधारा मेरे हिसाल से मैं कानजाता की इतनी मझबूत विचारधार है जिसमें जो हमेशा रहे की और में आप चाहेंगे कुछ बात है करना करके बारे मेरे अपने ठोस विचार है डॉक्त कर को सभी आज बड़े अब मेरे लिए गर्भ की बात है कि सभी राजमितिक दल उनको अपना कहने हैं और अपना मान वहें लेकिन मेरा यह मानना है कि डॉक्त कर कोई किसी दलीत वर्ग दिया उनके नेता नहीं है वो देश के न जिससे देश में शक्ति है और इस देश के को ज्याएक रवस्था और समसे बड़ी जिसको अंग्रेजी में बोले कि राइट बेस पॉलिटिक्स उन्होंने तभी कहा था कि यह देश ऐसा है यह जातियों में बटावा देश है इसमें प्रजातंत्र को बजबूत रखने के और देशों में ऐसा नहीं है कि उनका जो मूल ढाचा है उसे कोई जी नहीं बदल सकता है यह इस लिए क्योंकि डॉक्तर अमबेट करकी विचार धारा थे उन्हें पदा था कि देश में किस-किस तरह की चुनोतियां आगे आएंगी और क्या-क्या समस्यां आ सकते हैं वह ब जो विजन उन्हें ने यह समीधान में किये और इस मेरा पर्सनल कमिट्मेंट है कि डॉक्टर अमबेटकर कांग्रस की विचारधारा में और वो वो वेत्ती थी जो जो कहना है ने वो कहते थी बहुत अपने कि हम विचार अर्फ हुए उनके पास यह के पास आपलेटी एक उद्धी ठी थी और वह कि मधान के पलो नहीं को एंग्रेस कुझ दिशादी ओन उन मीतियों की इन मीतियों से बार में देश चाहिए बहुत बहुत मैंने माद और आप और पषब कोचना चाहें पूए अभुधिय। जिटि अधिगारी तो हैं लिए वर्तमान सरकारों के बारे में क्या कहला है। लिए वर्तमान सरकारों के बारे में आप अब बुल यहां आज की प्रेस कांफरेंच का आरंब इस बाती से था कि परिछय देना है। और क्यों मैं कांग्रेस में आया हूं यह वे ने आपको लगबख विस्टार में बता लिया लेकिन आपको सवाल बहुत अच्छा है एक कारण यह भी है कि मैं कांग्रेस में कि देश के इस्थिती वर्तमान में अच्छी नहीं है और ऐसे में अपना परिवार पाल के घर बैट जाना मैंने सोचा वो ठीक नहीं होगा देश को लोग कहते हैं कि पड़े लिखे लोगों की फील्ड नहीं है राजनीती लेकिन हमने यह मान के चले हैं कि हमें जो देश की सेवा करने की जो ट्रेनिंग वारतिय विदेश सेवा में मिली वो राजनीती में भी बहुत काम की बहुत हैं है तो आप मतेश को सक्राइए लीघियों का सरकार में टो इस समय में तो इस यह मौणad पर खड़ा है है कि सब्सक्राइब कहता हूँ कि अब धुबारा से कांग्रेस को एक वह आंदोलन करना पड़ेगा जैसे कि दर्श्टियां किया और देश खड़ा है कि वह अंदोलन से पाइब उस बलिदान से बढ़ सकता है जो फांडेस ने अपने राष्टी आंदोलन के समय दिया था क्योंकि इस्थितियां बहुत विशम हैं और अगर आप स्पेसिफिक पॉइंट को पोछना चाहते हैं कि अगर आगे बढ़ रहा है तो आप बताईए कि आज की किसान की मुझदूर की स्थिति इतनी बद तर क्यों है अभी आप ये बहुत ज्यादा है बहुत आप जो करने के बाद जो मेरे संभाद चल रहे लोगों के साथ तो उनके समस्यां भी पता लग रहेंगे समस्यां में मैं सबसे बढ़ा माता हूं कि जिस दिन से सर्कार पावर मैं थी उस दिन से ही सर्कार की जो किसान मीति है वो मेरे हिसान से बहुत कंजोर किसान में और अब उसको परिवर्षच करने की जो भी कोशशय हो रहे हैं वो भी बहुत साफ तो मुझे नहीने ज़रा ही और मैं भी क्योंकि इस छिक्र से बिलोंग करता हूं जो भारत को बड़ा और यहां की समस्यां बहुत स्पश्ट हैं। वो आपने देख लिया, केडाने के उप्चिनों में भी देख लिया, किसानों ने अपनी समस्यां को बताया और उसका जवाब उन्होंने जन्मत के तोर पर रूप देख लिए। और आप अगर मुझे कहें, मैं योग में दिक्षित हूँ और पेरे अपने गुरू है, मैं हर पुरंपुरा को मैं आ रहा हूँ, अर्दे के लिए एक बैग्रांड है, मैं सिधा यह नहीं कहने वाला के मंदिर अच्छा है, मंदिर गलत है, मैं उस विवाद में ही नहीं हूँ मैं यह कहना चाहता हूँ आपको, कि मैं भी प्रेक्टिसिंग हिंदू हूँ, मैं भी हिंदू के उस सारे सुरूप में विश्वास रखता हूँ, मैं भी बगवान राम में उतनी आस्ता रखता हूँ, जितना कोई किसी भी हिंदू और किसी भात्ते पर रखनी चाहिए, ले को भी कहती है और बहुत प्रेल पूर्वक बनना चाहिए यह विल्कुल विल्कुल हम इस बात के विरोगी नहीं है क्योंकि हमें कहा और अब अगर बेरे से व्याद के करा है मैं कॉंग्रेस का बहुत बनाए रिक्रूट हूं लेकिन पर कॉंग्रेस को खिलाफ है खिलाफ तो कोई भी नहीं है देश में आप सब्सक्राइब बज रही है है एिक अबर इसो है आप प्रूवीड नहीं है